नमस्कार किसान साथियों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबका हार्दिक स्वागत है। किसान साथियों, आज मैं आप आपको मेरा organic गेहूँ दिखा रहा हूँ, जिसको मैंने organic तरीके से उगाया हुआ है। किसान साथियों, जब मैंने इसको उगाया था तो इसका जो बीज है उसको waste decomposer के द्वारा उपचारित किया था। उसके बाद मैंने इसको, इसकी बुआई की करवाई थी किसान साथियों। किसान साथियों, इसको बोने से पहले मैंने इसके अंदर कच्चे गोबर से तैयार की हुई waste decomposer के द्वारा खाद को डाला था किसान साथियों। उस खाद को डालने के कारण ही ये मेरा गेहूँ organic है। और दूसरी बात, इसके अंदर देख, देख लीजिए फुटाव, देखो पहले तो आप ये देख लीजिए फुटाव, इस गेहूँ के अंदर काफ़ी अच्छा फुटाव हो रखा है, बढ़वार भी अच्छी है, कहीं पर भी अभी तक कोई समस्या उत्पन्न नहीं हुई है, किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या अभी तक नहीं आई है। ये देख लीजिए फुटाव भी और इसकी बढ़वार भी, एक पौधे के अंदर काफ़ी फुटाव हो रखा है। देख लीजिए इसका क्लोजअप। किसान साथियों, यदि आप भी organic तरीके तरीके से खेती करेंगे तो आप अपने और अपने परिवार की सेहत का ख्याल रखेंगे। और दूसरी बात, खर्चा भी कम होगा आपका, कम खर्चे के कारण आपकी आमदनी भी बढ़ेगी। इसलिए आप organic खेती को बढ़ावा दें और केमिकल वाली खेती को लगभग लगभग न करें तो ही ठीक है। ये देख लीजिए किसान साथियों, अभी तक इसके अंदर किसी भी प्रकार की कोई समस्या आई नहीं है। देख लीजिए इसका रंग एकदम ग्रीन नेचुरल है, कहीं पर भी कोई पीलापन नज़र नहीं आता। सभी पौधे और उनकी जो बढ़वार है वो काफ़ी अच्छे से हो रखी है, किसी प्रकार की अभी तक कोई समस्या उत्पन्न नहीं हुई है। ये देख लीजिए, ये मेरा organic गेहूं है किसान साथियों। ये देख लीजिए, मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि आप भी अपने जो घर की खेती करते हैं कोई किसान, वो कम से कम organic करें। ये देख लीजिए, ये मेरा organic गेहूं है किसान साथियों। ये देखो अलग ही हरा नज़र आ रहा है, इसमें किसी प्रकार की अभी तक कोई समस्या नहीं है। और ये मेरा केमिकल वाला गेहूं है जिसको डीएपी नीचे डाल के उगाया हुआ है किसान साथियों। ये देख लीजिए, इसके अंदर इतना बढ़वार नहीं है जितनी बढ़वार उसके अंदर है। और दूसरी बात, इतना फुटाव भी नहीं है इसके अंदर। ये देख लीजिए पौधा, इतना फुट, इतनी बढ़वार और फुटाव नहीं है जितना कि वो organic के अंदर है। ये देख लीजिए आप, क्लोजअप देख लीजिए, दोनों का अंतर मैंने आपको दिखा दिया। किसान साथियों, अब आप अपने विवेक से विचार कीजिए कि आपको कौन सी खेती करनी है। ये देख लीजिए, एक में सेहत का अच्छा से ध्यान रहता है, दूसरे में बीमारी फैलती है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद किसान साथियों। नमस्कार, जय हिंद।